दोस्तो हम जो है इस सीरीज के अंदर इलेक्टिकल के जो मेजरिंग इंस्ट्यूमेंट होते हैं उनके बारे में बात कर रहा हैं पिछले वीडियो के अंदर हमने जो बात की थी वो बात की थी जो सबसे पहला पार्ट था उसके अंदर इलेक्टिकल मेजरिंग इंस्ट्यूमे लिटर के बारे में बात की थी कि वो कितने टाइप के होते हैं, उनके अंदर क्या लगा रहता है, और किस तरीके से काम करते हैं, और किस तरीके से उनकी रेंज को एक्टेंड कर सकते हैं, यानि कि मल्टी रेंज एमिटर बना सकते हैं, और कितने टाइप के होते हैं, आज जो ह नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है महेंदर कुमार सेनी और आप देख रहा है MKSM Tech Guide दोस्तों electrical जो voltimeter होते हैं उनके types के बारे में बात करें तो यह जो है दो type के होते हैं PM MC type ठीक है permanent magnetic moving coil type और दूसरा होता है magnetic moving iron coil type ठीक है जो permanent magnetic moving coil type होते हैं वो सिरफ DC voltage को ही measure कर सकते हैं और यह AC तो DC, AC and DC दोनों को measure कर सकते हैं उसके बाद में इनके अंदर जो permanent magnetic type होते हैं भी दो type के होते हैं एक होते है AC को measure करने वाले एक होते हैं DC को measure करने वाले तो और अगर variant type के voltimeter की बात करें तो यह जो दो meter दिखाए हैं यह हमारे analog meter ठीक है यह है हमारे analog voltimeter ठीक है और stör गाहारा हाँ जो दिखाए हैं यह हमारे digital voltmeter ठीक है तो एसको इसलिए बोलते है क्योंकि इनके अंदर जो रीडिंग आती है वो डिजिट के अंदर आती है और इनके अंदर एक स्केल के ऊपर रीडिंग दिखाई जाती है इसलिए इनको एनालोग और इनको डिजिटल बोला जाता है ठीक है उसके बाद में देखो यह हमने आपको बता दिया कि जो है दो टाइप के वोल्टीमिटर होते हैं प्यम्मसी टाइप हो रहा ही उसके बाद में वोल्टीमिटर का यूज देखते हैं यूज देखो वोल्टीमिटर का यूज किया जाता है वोल्टेज चेक करने लिए इसको connection काहा कैसे करते हैं जो हमारा लोड होता है या फिर हमारा जो source होता है जैसे लोड को हम resistance से दिखाते हैं उसके parallel में उसके parallel में हमारे voltimeter को connect कर दिया जाता है और उसके अंदर जो reading आती है वो voltage की reading आती है अब देखिए actual में AC के अंदर यहां पर मैंने जो दिखाया है वो AC के अंदर क्या होता है कि AC हम एक sinusoidal wave होती है जिसका एक peak value होता है ठीक है यह peak value है ठीक इसको हम maximum voltage भी बोलते हैं और एक होता है rms value root mean square value और एक होता है average value लेकिन हमारा जो voltimeter होता है वो हमारा जो है voltage का voltage का rms value यानि कि उसका effective value को ही measure करके दिखाता है इसका मतलब यह हुआ कि हम जब भी voltimeter को connect करते हैं voltimeter को load के साथ या source के साथ voltage में connect करते हैं तो जो reading आती है वो reading जो है voltage के rms value को दिखाती है यानि कि voltage के effective value को लेकिन DC के अंदर यहाँ पे जो दिखाया है यहाँ पे इसके अंदर हमने दिखाया है कि DC जो voltimeter होता है वो जब voltage चेक करता है तो उसके अंदर rms या peak value जैसा कुछ नहीं रहता इसका actual जो reading होता है वही reading DC में दिखाता है ठीक है जैसे मानलो कि यह कोई source है उसका voltimeter का reading 240 है तो वो 240 ही दिखाएगा ठीक है लेकिन AC के अंदर क्या होता है peak value को नहीं दिखाता average value को भी नहीं दिखाता इसके effective value जो की root mean square value होती है vrms उसको show करता है reading के अंदर चाहे वो analog parameter हो चाहे वो digital voltimeter हो दोनों के अंदर ही हमारा rms value ही दिखाता है ठीक है उसके ब maximum maximum value की vrms value जो होती है वो 70.7% होती है maximum की यानि की vrms vrms जो value होती है वो 70.7% होती है किसकी of v maximum की ठीक है और v average average जो value होती है तो इस तरीके से जो value calculate की जाती है वी maximum की जो rms value होती है वो दिखाती है और हमारा जो voltimeter होता है वो rms value को ही show करता है उसके बाद में देखे single phase voltimeter होता है उसके connection किस तरीके से होते है single phase volt के अंदर अगर voltage check करना है single phase के अंदर voltage check करना है तो हमारे पास एक two pole का source होगा धीक है two pole का source में एक phase होगा और एक neutral होगा तो जैसे मानलो हमारे पास एक load है load है हमारे पास 108 का bluff 108 के bluff को अगर हमको load से connect करना है तो उसके लिए हमको एक source चाहिए जैसे मानलो की ये AC source है AC source को हम control करने के लिए MCB लगाते हैं अब MCB के साथ और load के साथ और source के साथ connection कैसे होंगे देखिए source को पहले MCB में connect किया जाता है उसके बाद में MCB को connect किया जाता है MCB हमारा एक परकार का switch है ठीक है उस MCB को हम connect कर देते हैं load के साथ ठीक है अब हमको voltage check करना है voltage check करना है तो voltage हम source का भी check कर सकते हैं और load का भी check कर सकते हैं और voltimeter को जैसा कि मैंने आपको बताया है कि ये voltimeter जो होता है वो load के साथ या source के साथ parallel में connect होता है तो जैसे मालो कि source का voltage check करना है इस example में मैं source का voltage चेक करने के लिए बता रहा हूँ तो source के voltage के लिए हमको एक चाहिए voltimeter voltimeter के connection किस तरी के से करेंगे इस तरी के से कि एक phase का wire जोड़ देंगे और एक neutral का wire जोड़ देंगे तो यहाँ पर यह जो wire है यह हमारा phase है और यह हमारा neutral है ठीक है यह two pole है single phase supply है अगर three page के अंदर connection करने हो तो वो कैसे करेंगे देखते हैं देखे three page के अंदर जो connection करने है माल लो हमारे पास एक three page का source है ठीक है star connected कोई source है उस source को किसी load से connect करना है जैसे माल लो हमारे पास एक motor है motor के साथ हमको connect करना है तो load को और source के साथ direct नहीं connect किया जाता है इसके लिए हम एक starter काम में लेते हैं ठीक है जैसे मालो यह हमारा DOL starter है ठीक है इसके connection किस तरीके से करेंगे हमारे source की supply जाएगी हमारे DOL starter के पास ठीक है यहाँ पर तीनो phase phase के लिए होते हैं इसके connection coil को इसकी coil जो होती है उसके लिए काम में लिया जाता है जैसे हम उसके बाद में हमारे जो starter होता है उसको जोड़ देते हैं motor से अब हमको क्या है इसके voltage चेक करने हैं ठीक है तो voltage जो होते हैं phase to phase यानि कि voltage line check और voltage P ठीक है यह होता है line to line voltage और यह होता है line to neutral voltage ठीक है यह check करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा एक voltimeter चाहिए ठीक है voltimeter को अब सभी के साथ connection एक तरीके से नहीं दिये जा सकते क्योंकि उसके पास दो ही terminal होते है connect करने के लिए ठीक है यानि कि किसी भी दो ही point का voltage वो दिखाता है इसके लिए हमको क्या चाहिए एक terminal एक selector switch चाहिए selector switch decide करेगा कि हमको किसका voltage चेक करना है ठीक है तो सबसे पहले हम जो है जो selector switch होता है उसके साथ हम चारों जो तीनों phase और neutral के connection कर देते हैं उसके बाद में जो दो terminal होते हैं वो voltage meter के साथ में connect हो जाते हैं और उसके बाद में हम जो है selector switch के अंदर selector switch के अंदर line 1,2 का voltage, line 2,3 का voltage, line 3 और 1 का voltage चेक कर सकते हैं selection करके और उसके बाद में line के साथ neutral voltage line 2 का साथ neutral voltage और line 3 के साथ neutral voltage भी चेक कर सकते हैं इस तरीके से जो है 3-phase voltimeter के अंदर 3-phase के जो source या load होता है उसका voltimeter का voltage चेक किया जाता है इस तरीके से उसके connection होते हैं ठीक है उसके बाद मैं देखते हैं कि इसके अंदर voltimeter की connection कैसे होती है इसके अंदर देखो एक permanent moving magnetic coil होती है यह permanent magnet है और यह एक moving coil है ठीक है इसलिए इसको PM MC बोलते है permanent magnetic moving coil इसके अंदर जो magnetic field coil है उसके अंदर 2 terminal होंगे 2 terminal को हम जैसे ही PLL में connect करेंगे तो यहां से एक current flow होता है ठीक है वो current क्या होगा एक magnetic field generate करेगा और यहां पे जैसे motor move करता है यह spindle के साथ में एक pointer connect होता है और यह pointer इसके उपर move करता है ठीक है इस तरीके से जो है हमारा voltimeter जो होता है काम करता है ठीक है लेकिन यह तो galvanometer भ in-tri-te-up होगा वही उसका voltage को शो करेगा क्योंकि आप जानते हैं इसके अंदर जो current जाएगा इसके अंदर करण जाएगा मालो मिटर के अंदर करन जा रहा है वह क्या होगा इसके resistance के उपड़ेट करेगा ठीक है इसके resistance के RM के उपड़ेट करेगा और हमको जो reading दिखाएग यानि कि scale के उपर जो reading दिखाएगा वो दोनों के multiply के बराबर दिखाएगा यह हो गया I am RM यानि मीटर के अंदर जो current जा रहा है वो into उसका मीटर की coil का जो resistance है उनके गुणनफल के बराबर हमको जो है reading दिखाएगा जो actual में reading होता है V का क्योंकि आप जानते हैं ohm के नियम अ किसे काम करता है अब देखते हैं working जो है इसका circuit मनाते हैं इसका circuit इस तरीके से मनता है कि जैसे मालो कि हम एक voltimeter है उसका जो resistance है coil का वो है rm और इसके series में हम एक resistance लगा देते हैं जिससे कि उसका voltage drop जो है बढ़ जाता है ऐसा किसलिए होता देखो अगर मालो हम starting के अंदर ये voltimeter है मालो 0 से 5 5 voltage चेक करने का voltimeter तो इसके अंदर जो current flow होगा मालो की 0.001 ampere यानि की 1 milli ampere current flow हो रहा है तो ये जो है इसका resistance कितना होगा मालो 5000 ohm का ठीक है 5000 ohm इसका resistance है rm की value हमने रखी है 5000 ohm 5000 ohm तो ये जो है value i into r i into r क्या होगी जाएगा 5000 5000 into 0.001 ठीक है तो ये actually 5 voltage तक चेक कर सकता है यानि कि इसके ओपर जो voltage रोफ होगा वो 5 voltage तक होगा लेकिन हमको इसके series में अगर इसके series में कोई और resistance जोड़ देते हैं इसके series में कोई और resistance जोड़ देंगे तो इसका equivalent resistance बनेगा यानि कि r total r total क्या बनेगा r series का resistance प्लस rm ठीक है इस तरीके से इसके ओपर जो voltage ड्रोफ होगा voltage ड्रोफ जो होगा यहाँ पे जो resistance है उसकी value बढ़ेगी और इसके अंदर जो current capacity है यानि कि IM जो है वो fix रखता हूं है यानि कि 1 mA और इसका resistance बढ़ा देता हूं 50,000 ohm तो यह हो जाएगा 50 voltage तक का resistance ठीक है तो यहाँ पे जो मैंने resistance चेक किया है यहाँ पे जो series में इसको पूरा पूरा जो total resistance बन रहा है 50,000 ohm ठीक है इसका पहले से ohm है पहले से जो resistance है वो है 5000 ohm तो हमारा जो voltmeter था वो 0 से 5 voltage चेक कर सकता था अब वो 0 से 50 voltage चेक कर सकता है इस तरीके से जो है voltage की range को extend किया जाता है उसके बाद में देखते है extension of the range of moving coil voltmeter जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इसके series में जो resistance हम जोड़ेंगे उसकी value के आधार पर हम जा रहा हमारा जो voltmeter का resistance है व यानि series resistance और RM ठीक है यानि कि meter का resistance उसके टूले होता है इसके अंदर जो current जाने वाली capacity है जैसे मानलो current जो coil के capacity है वो एक इतना ही ampere की है अब मैं जैसे जैसे resistance बढ़ाऊंगा वैसे वैसे इसके अंदर voltage drop क्या होता जाएगा भड़ता जाएगा ठीक है जैसे मानलो कि मैं voltmeter जीरो से पांच वोल्टेज तक का जैसे मैंने बताया कि इसके अंदर 5000 ohm total रखूंगा 5000 ohm total रखूंगा अगर मुझे 0 से 50 ohm का बनाना है 50 voltage तक का बनाना है तो मेरा जो resistance होगा वो होगा 5000 ohm ठीक है अगर इसी को मुझे 0 से 500 ohm 500 voltage तक का बनाना है तो इसके साथ मैं reading लखूं Rs.c और RM इसका value क्या है यहां पे भी मेरा 5000 ohm है 5000 ohm यहां पे भी मेरा 5000 ohm है ठीक है और यहां पे भी मेरा 5000 ohm है ठीक है यानि कि मेरा जो meter है वो same है meter की coil का current capacity भी कितना है मेरा? इतना ही है यानि कि meter जो है meter की coil capacity एक milliamp यह है लेकिन मैं जो series में resistance जोड़ूंगा total resistance इसके resistance जोड़ने की जरूत नहीं है यहाँ पर अगर range बढ़ानी है तो मुझे 45,000 ohm resistance जोड़ना पड़ेगा ठीक है और यहाँ पर अगर मुझे resistance बढ़ाना है तो यहाँ पर हो जाएगा मेरा 4,50,000 ठीक है 4,50,000 ohm का resistance इसके अंदर जोड़ दूँगा तो मेरी जो range हो जाएगी वो range extend होती जाएगी ठीक है इस तरीके से अब इस से आपको यह समझ में आता है कि मैं एक ही मिटर को एक ही मिटर जिसका internal resistance 5000 ohm है और जिसकी current capacity जो moving coil है उसकी current capacity 0.001 1 1 milli ampere है उसी को मैं series में resistance जोड़के series में इतना ohm resistance जोड़के उसको इसकी range को extend कर सकता हूँ ठीक है अब देखिए अब आपको reading कैसे पढ़नी है यह reading इसका 10 गुना है ठीक है यह इसका 10 गुना है यह इसका 100 गुना है तो यहाँ पे जो भी reading आएगी उसको आपको 10 से multiply करना है ठीक है यहाँ पे जैसे मालो कि 2 voltage आ रहा है तो इसको 10 से गुना करेंगे तो यह 20 voltage आ जाएगा ठीक है और यहाँ पे अगर आपने connection इस पे कर रखा है तो ऐसे condition में आपको क्या करना है जो 2 reading है उसको 100 से multiply करना है जिससे कि आपकी actual reading का पता चल जाएगा कि 200 voltage है ठीक है तो इस तरीके से हम किसी भी voltimeter की range को extend कर सकते है उसके बाद में देखते हैं कि यह जो voltimeter है उसके अंदर जो resistance लगाया जाता है इसी को हम बोलते हैं संट resistance ठीक है संट resistance या है multiply resistance यानि कि इसी resistance को हम क्या बोलते है multiply resistance ठीक है सिरीज resistance को ही multiply resistance बोलते है इससे क्या होता है हमारी जो value होती है voltimeter की reading करने की वो बढ़ जाती है multiply हो जाती है इसी resistance की value की आधार पर तो हम जो है कितना resistance जोड़ेंगे इसका calculation देखें इस तरीके से किया जाता है इसका जो calculation किया जाता है वो किया जाता है पहले multiplying factor निकाला जाता है यह हमारा total voltage है मतलब हमको जैसे मालनो कोई voltimeter है 0 से 5 voltage का 0 से 5 voltage का उसको हमको बनाना है 0 से 500 voltage का G100 से 500 voltage का तो Vm जो होगा वो 500 voltage वाला reading है ठीक है 500 voltage वाला reading V maximum अब meter का reading actual में meter कितना read कर सकता है तो यह जो है हमारा 5 voltage ठीक है तो इस तरीके से हमारा जो ही इसका 100 क्या हो जाएगा multiplying factor अब यहाँ पे यह भी voltage है और यह भी voltage है इसलिए इसके multiplying factor जो है उसका कोई भी unit नहीं होगा ठीक है इस तरीके से multiplying factor ज्याद किरते हैं और उसके बाद में cent में यानि कि हमारे जो series resistance है यानि कि multiplying resistance है उसका value जो होगा इस तरीके से ज्याद किया जाता है ठीक है into rm यह है हमारा cent series में जो resistance multiply resistance लगाना है और यह हमारा mf ठीक है mf minus 1 जैसे माल लो कि यह जो voltimeter है वो हमारा कितना है और इसकी current capacity इसका starting resistance है 5000 ठीक है और हमको इसको 500 voltage का बनाना है तो 500 voltage का multiplying factor जैसे कि मैंने आपको बताया किसका 100 हो गया तो इसके अंदर कितना resistance जोड़ूँगा कि इसका 500 voltage बन जाएगा तो इसके अंदर देखिए multiplying factor 100 minus 1 ठीक है into rm यानि कि meter का resistance meter का resistance क्या है 5000 ठीक है तो यह sun resistance कितना हो जाएगा 99 into 5000 ठीक है और यह हो जाएगा 45,000 तो हमको जो है इस resistance के series में series में 45,000 का resistance जोड़ने से 4,500,000 4,500,000 ओम का resistance जोड़ने से यह जो voltimeter है जो पहले actual में 0-5 voltage तक का है वो 0-500 voltage तक का resistance voltage चेक कर सकता इस तरीके से हम जो है multiplying factor के आद करते हैं और multiplying factor के साथ में हम एक resistance की value निकाल के उसके साथ series में connect करके उसको जो है extend कर सकते हैं यानि कि उसकी read करने की capacity को बढ़ा सकते हैं उसके बाद में देखते हैं multi range voltimeter multi range voltimeter के अंदर क्या होगा देखिए आप यह multi range voltimeter दिखाया है जिसके अंदर multi range का मतलब है एक voltage चेक कर सकता है 10 voltage तक चेक कर सकता है 50 voltage तक चेक कर सकता है तो इसके अंदर क्या होता है, एक selector switch है, जैसे यहाँ पे एक selector switch है, ठीक है, यह selector switch क्या करेगा, जैसे कि यह हमारा common voltage है, common terminal है, ठीक है, यह हमारा common है, common an Τरमिनल को जोडने के बाद में यह त्रमिनल जो है किस रेजिस्टेंस पे कनेक्ट है जैसे मां लोग हम यह यह यहां हम पर 50 वॉल्टेज पर कनेक्ट है तो इसका जो सरकिट बनेगा के यह और यह 2 ड करेंग्ज में तो यह तीनों resistance series में रहेंगे अगर यह यहां पर connect है तो यह यहां पर 4 resistance से connect रहेंगे और 500 voltage की range में है तो यह पूरे के पूरे resistance series में connect रहेंगे और series में आप जानते हैं कि जो है S1 plus होता जाता है ठीक है यह plus होता जाता है ठीक है वोल्टेज जो रहेगा, वोल्टेज क्या होता है, आई, ठीक है, यानि कि resistance अगर बढ़ेगा, तो वोल्टेज डॉप भी बढ़ेगा, और वोल्टेज डॉप बढ़ेगा, तो हमारा वोल्टेज का रीडिंग भी जादा आएगा, ठीक है, इस तरीके से जो बोल्टि मिटर वोते हो इस तरीक़े के सर्किट में काम करते हैं यह हमारा 12 मिटर है ठीक है है 50 voltage चेक करना है तो यह resistance और यह resistance दोनों क्या हो जाएंगे पलस हो जाएंगे यानि कि 499.5 kΩ का resistance आएगा जब हमको 50 voltage तक चेक करना होगा ठीक है इस तरीके से अब उसके बाद में देखते हैं कि किसी emitter को किसी emitter को voltimeter कैसे बनाते हैं किसी emitter को voltimeter बनाना है तो emitter के series में emitter के series में emitter के series में high value का कितना एक्तम high value का resistance जो है इसके series में connect कर देंगे और उसको जो है voltimeter के साथ अगर आपको connect करना है जैसे हमारा load है ठीक है तो इसको voltimeter को जो है यह voltimeter बनेगा उसको हमको जो है connect करना है किसके साथ ठीक है कैसे पैरलल में अगर पैरलल में connect कर देंगे तो यह वोल्टी मेटर की भाती करेगा और अगर किसी वोल्टी मेटर को एमिटर बनाना हो तो किसी वोल्टीमिटर को एमिटर बनाना हो जैसे यह वोल्टीमिटर है और इसको एमिटर बनाना है तो इसके संट में इसके संट में एक लो रेजिस्टेंस लो वेल्यू का रेजिस्टेंस जो कनेक्ट कर देंगे और हम जो है यह एमिटर बन जाएगा एम हम وverted को अमेटर बना सकते हैं और को बना सकते हैं यह देखना है आपको कि इसके resistance जो सिरीज में resistance क्नेक्ट किया जाता हूँ हाई वेल्य का resistance होता है और किसी emitter को बनाना है तो Dec के साथ में connect करना रहता है तिक है इस तरीके से किसी emitter को voltimeter और voltimeter को emitter बनाए जा सकता है अब देखते हैं इसकी sensitivity sensitivity क्या होता है कि कोई भी voltimeter होता है वो कितना sensitive है मतलब कितनी कम value को भी अच्छे से read कर सकता है ये उसकी sensitivity होती है तो इसका एक formula होता है voltimeter का जो resistance होता है जैसे VM ठीक है 0500 voltage तक read कर सकता है तो उसकी sensitivity क्या आएगी ohm पर volt में ohm पर volt में जैसे मालो कि इसका जो resistance है वो है 5000,000 ohm का ठीक है तो इसकी sensitivity क्या आजाएगी 5000 ohm बटे 500 ohm 500 volt ठीक है तो इसका sensitivity आएगी 1000 ohm परती वोल्ट ठीक है में जो resistance मेजर किया जाता है वो resistance होता है वो उसका जो multiplier resistance है वो तथा उस meter का resistance हो दोनों का total ठीक है यानि कि total resistance मेजर के calculate में लिया जाता है यानि कि यहां पे जैसे मालोग meter का resistance पचास जारोम में 45,000 ohm संट का resistance है multiplier का resistance है और 500 ohm 5000 ohm हमारा meter का resistance है यानि कि meter की coil का resistance तो total मिला कि जो होता है वो होता है पचास जारोम तो इस तरीके से sensitivity ग्याद की जाती है उसके बाद में देखते हैं कि किसी भी load के उपर या source के उपर voltimeter जब हम connect करते हैं तो उसके load के उपर क्या effect आता है देखिए इसको एक example स समझते हैं जैसे कि मानलो यह हमारा pump है यह एक पानी फीड कर रहा है किसी location को ठीक है किसी टंकी को यह pipe के अंदर से पानी जा रहा है तो इसके parallel में हम एक flow meter लगाते है फ्लो मिटर लगाएंगे तो कुछ पानी क्या होगा इस हिस्से से जाएगा तो इस हिस्से में कुछ पा को ठीक है वैसे होता हुडड़ के साथ जब हम किसी लोड के साथ में अगर कनेक्ट करते हैं ऒल्टिमेटर तो र利ben और का equivalent resistance होता है वो कम हो जाता है जिसके उन्दर से जो धारा जाएगी वो ज्यादा जाती है वो जो ज्यादा जाती है वो इस से load के अंदर से गुजरने लगती है ठीक है तो यह फरक पड़ता है कि जब भी हम किसी load के उपर resistance या वोल्टीमिटर हम जो connect करेंगे तो उसके अंदर धारा का परभाव, पड़ता है वोल्टीमिटर का लोड के ओपर जो हम connection करते हैं, उसका क्या परभाव पड़ता है, उसकी sensitivity क्या होती है यह सब आपने इस वीडियो के अंदर देखा उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको समझ में आया गवा अच्छे तरीके से और ऐसे ही वीडियो जानने के लिए हमको करना है हमारे चैनल को सब्सक्राइब यह हमारा इस सीरीज का तीसरा पार्ट है चोथे पार्ट के अंदर हम बात करेंगे ओम मीटर के बारे में ठीक है ओम मीटर की पूरी डिटियल बताएंगे आपको कि किस तरीके से काम करता है और किस जगा पर हम इसका यूज करते हैं धन्यवाद